uttar pradesh में विधानसभा उपचुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद सियासी पारा उफान पर है। लगातार विपक्ष कानून व्यवस्था को लेकर भाजपा सरकार को घेर रहा है। मेरे साथ इस समय बातचीत करने के लिए मौजूद हैं कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय जी। सर, उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, कांग्रेस जो है समाजवादी पार्टी को समर्थन दे रही है इस उपचुनाव में, क्या लगता है क्या रिजल्ट आएगा?
देखिए, अब रिजल्ट तो जनता तय करेगी। हमारा जो काम है, हम पूरी ताकत के साथ समाजवादी पार्टी के साथ खड़े हैं और हम सब लोग उनको निश्चित तौर से पूरी ताकत देंगे।
सर, जिस तरीके से कानून व्यवस्था को लेकर दो कस्टोडियल डेथ हुई हैं Lucknow में, तो उसके, उसको लेकर लगातार भाजपा सरकार जो है निशाने पर है और लगातार मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हमारी जो कानून व्यवस्था है वो एकदम सुदृढ़ है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है और कानून व्यवस्था को लेकर ही हम सबसे पहले चल रहे हैं। क्या कहना है सर?
कहाँ कानून व्यवस्था है? आप ही लोगों ने एक वहाँ स्ट्रिंग ऑपरेशन किया बहराइच में कि जहाँ पर इन्हीं के लोग बोल रहे हैं कि और दो घंटे का समय मिल जाता तो महाराजगंज को हम ख़त्म कर देते। यही कानून व्यवस्था है। वहाँ पर एक लड़के की जिस तरीके से हत्या की गई, मैं समझ, ये पूरी सरकार की फेलियर है। दंगे कैसे हुए? जानबूझकर कराए गए। इनके विधायक अपने कार्यकर्ताओं पर मुकदमा दर्ज करा रहे हैं। आप देख सकते हैं, मुख्यमंत्री की नाक के नीचे राजधानी में दो दो कस्टडियल डेथ हो गई, एक अमन गौतम की, दूसरा ये मोहित पांडे की। ये क्या है? ये पूरी तरीके से फेलियर है और ये जंगल राज कायम है।
मुख्यमंत्री लगातार कह रहे हैं कि हमने मुआवजा दिया है, भाजपा के प्रवक्ता भी लगातार कह रहे हैं कि हमने मुआवजा दिया है।
मुआवजा देने से अमन, अमन जो गौतम है वापस आ जाएगा, उसको तो मुआवजा भी नहीं दिया, न उसके परिवार से मिले, अमन गौतम के परिवार से नहीं मिले। और क्या मोहित पांडे के पैसे दे देने से उनके परिवार का दुख खत्म हो जाएगा? सब पैसे से ही सब कुछ चलता है। ये तो बहुत ही निम्न स्तर की चीज़ें हैं कि जो पैसा देकर आप किसी के वजूद को और किसी के सम्मान को और किसी के मौत का सौदा आप कर रहे हैं।
जिस तरीके से जो पैसे दिए गए, और क्या लगता है कि परिवार के लिए और क्या करना चाहिए था?
देखिए, परिवार को पैसे भी देने हैं तो दस लाख का क्या मायने है? अगर पैसे भी देने हैं तो कम से कम आप पचास लाख रुपए दीजिए, करोड़ रुपए दीजिए, सरकारी नौकरी दीजिए, जिससे वो परिवार अपना जीवन यापन कर सके, अपने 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 बच्चों को पाल सके, अपने परिवार को पाल सके। जो उसकी पत्नी उसको सरकारी नौकरी दी।
कस्टोडियल डेथ लगातार क्यों बढ़ रही है?
नहीं, पुलिस को निरंकुश हो चुकी है, पूरी तरीके से निरंकुश हो चुकी है और मुख्यमंत्री जी ये पूरी तरीके से नाकामयाब हैं पूरी तरह पुलिस को अपने कंट्रोल करने में, और पुलिस अपने मन से निर्णय लेकर काम कर रही है और लगातार इस तरह की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। इसका मतलब कि पूरी मुख्यमंत्री सरकार फेल है, मुख्यमंत्री को इस्तीफा देकर मठ में जाना चाहिए।
तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय, जिनका कहना है कि uttar pradesh में कानून व्यवस्था पूरी तरीके से हाशिए पर है और मुख्यमंत्री को जो है इस्तीफा देकर अब वापस अपने मठ चले जाना चाहिए। राजधानी Lucknow से कैमरा पर्सन साकेत के साथ मैं अथर्व रस्तोगी, Dainik Bhaskar के लिए।